गुजरात के मुख्यमंत्री और बीजेपी के पीम कांडिडेट नरेंद्र मोदी की मुश्किने बढ़ गई है केंद्र काबिनेट ने गुजरात में एक महिला की जासूसी कराने के मुद्दे की जांच के लिए आयोग गठित करने की मंजूरी दे दी है पीजेपी ने केंद्र सरकार के इस फैसले को सम्विधान का उलंकन करार दिया है क्योंकि उसके मुताबिक ये मामला राज्य सरकार के शेत्रादिकार में आता है केंद्र सरकार के फैसले पर पीजेपी भड़क गई है पार्टी अध्यक्ष राजनात सिंग ने कहा कि जांच होने दीजे तथे सामने आ जाएंगे उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस हमेशा मोधी को घेरने में लगी रहती है इसलिए इस फैसले में कुछ भी गलत नहीं है गौर्टलबे की गुजरात में रह रही एक युक्ती की मोधी के करीबी और ततकालीन ध्यमंत्री अमिच्ष शा के कहने पर जासूसी करवाई गई थी इस जासूसी कान में राज्यकेश शीर्स आईपेस अफसर शामिल थे खोजी वेबसाइट गुलेल.com ने हाल ही में ऐसे कई आडियो टेप्स जारी किये थे जिसमें अमिच्ष शा अपने अफसरों को साहब के कहने पर महिला की जासूसी करने के आदेश दे रही वेबसाइट का दावा है कि महिला की जासूसी नसर गुजरात बलगी करनाटका और महराश्क्र में भी कराई गई यूस पोइंट वेड़ो